बिहार के राजनीति का आइटम बॉय न है वो। छोटा मुंह बड़ी बात नहीं करना चाहिए। तो हम जमूरा हैं तो नरेंद्र मोदी जी मदारी हैं, खुद ना उसका बयान है। लोकसभा का जो वह मुंह देखा, pashupati kumar paras जी के कृपा और आशीर्वाद से। कौन है अरुण भारती भाई?
जमुई सांसद है।
अरे कौन छुट भैया नेता का बात कर रहे हैं? सांसद हो जाने से नेता होता है। nitish kumar जी सहित, आदरणीय नीतीश जी के सहित जनता दल यू के सभी नेताओं ने उसको जमूरा कहा था। जनता दल यूनाइटेड के सारे वरिष्ठ नेताओं ने उसको जमूरा कहा था।
नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। आज सुबह पटना पहुंचते ही केंद्रीय मंत्री chirag paswan ने एक बड़ा बयान दे दिया है और इस बयान से सियासत तेज है। दरअसल उन्होंने साफ तौर से कहा है कि चाचा pashupati paras की पार्टी एनडीए का हिस्सा थी ही कब। इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और फायरब्रांड नेता श्रवण अग्रवाल जी मौजूद हैं। सर, बड़ा बयान chirag paswan केंद्रीय मंत्री ने पटना पहुंचते ही दिया। उन्होंने कह दिया कि एनडीए का हिस्सा थी ही कब राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी।
किस व्यक्ति की बात कर रहे हैं आप? उसी व्यक्ति का ना। जनता दल यूनाइटेड ने 2020 के विधानसभा चुनाव में जिस व्यक्ति का नाम ले रहे हैं, nitish kumar जी सहित, आदरणीय नीतीश जी के सहित जनता दल यू के सभी नेताओं ने उसको जमूरा कहा था। जन हमने नहीं कहा था, जनता दल यूनाइटेड के सारे वरिष्ठ नेताओं ने उसको जमूरा कहा था। chirag paswan ने खुद कहा था कि जनता दल यू हमको जमूरा कह रही है, तो हम जमूरा हैं तो नरेंद्र मोदी जी मदारी हैं, खुद ना उसका बयान है। तो उसी जमूरा की न बात कर रहे हैं आप। बिहार के राजनीति का आइटम बॉय न है वो, को, कोई नेता है।
लेकिन आप ठीक है, आप जो भी बता रहे हैं, लेकिन वो तो कह रहे हैं साफ तौर से कि आपकी पार्टी अब एनडीए का हिस्सा है ही नहीं।
अरे हम लोग के गांव देहात में हम लोग के तरफ कहावत है वो, नया नया जो मौलाना होता है ना मुल्ला, प्याज बहुत ज़्यादा खाता है। आजकल वह व्यक्ति प्याज लगता है बहुत ज़्यादा खा रहा है। अब प्याज ज़्यादा खा रहा है तो ज़्यादा अनाप शनाप बोल रहा है, है ना। आसमान पर थूकना नहीं चाहिए, आसमान पे थूकोगे तो थूक आपस आप ही के चेहरे पे गिरेगा। जिस व्यक्ति की बात कर रहे हैं, जुम्मा जुम्मा चार दिन पहले तो एनडीए में आया है, और वह व्यक्ति कह रहा है pashupati kumar paras जी एनडीए में थे ही कब?
लेकिन वो तो काफी समय से अपने आप को मोदी का हनुमान बताते हैं।
हाँ, अरे क्या कहा था उसने, आप लोग भूल गए क्या? याद नहीं है उसका नारा?
2020 भूल गए? नरेंद्र मोदी से बैर नहीं, nitish kumar तेरी खैर नहीं। उसी व्यक्ति का ना नारा था, उसी व्यक्ति ने कहा था ना। जो व्यक्ति कह रहा है आजकल, कल तक नरेंद्र मोदी का हनुमान बना फिरता था, आजकल nitish kumar का हनुमान बनने चला है। यह वही व्यक्ति है ना जिसने 2020 में कहा था कि हम यदि मुख्यमंत्री बनेंगे, हमारी सरकार बनेगी तो nitish kumar को जेल भेजेंगे। यह वही व्यक्ति है ना, उसी व्यक्ति की बात आपने कर, कह रहे हैं। जिस जिस व्यक्ति,
लेकिन, लेकिन इस बयान को आप, आपको क्या लगता है श्रवण जी, इस तरह का बयान देना, क्योंकि एनडीए का हिस्सा तो अभी तक आप लोग हैं, भले ही आप लोगों की अनदेखी की गई हो या आप लोगों को नज़रअंदाज किया गया हो, लेकिन बावजूद इसके कभी तो एनडीए ने तो नहीं कहा या फिर बीजेपी नेतृत्व ने तो ये नहीं कहा है कि आप लोग एनडीए का हिस्सा नहीं है।
अरे chirag paswan एनडीए का प्रवक्ता है क्या? वह जो व्यक्ति बोल रहा है वो एनडीए का अधिकृत प्रवक्ता है क्या? एनडीए ने, हमको तो आप ही के द्वारा जानकारी मिल रही है कि आजकल एनडीए का प्रवक्ता भी बन गया है। कल तक मोदी का हनुमान था, अब एनडीए का भी नीति निर्धारण वही करेगा क्या? वो तो अपना पार्टी का ना अध्यक्ष है, कुछ चंद लोगों, कुछ खास लोगों की उसकी पार्टी है। जो व्यक्ति की बात आप कर रहे हैं, आदरणीय pashupati kumar paras हमारे दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष, राजनीति के, बिहार के राजनीति के विश्वविद्यालय हैं, बिहार के पॉलिटिक्स के यूनिवर्सिटी हैं। ये तो राजनीति में अभी जन्म लिया है, जुम्मा जुम्मा चार दिन हुआ है, अभी तो प्राइमरी स्कूल में, राजनीति के प्राइमरी स्कूल में मुश्किल से एडमिशन भी नहीं कराया है, और व्यक्ति pashupati kumar paras जी की बात करता है। आदरणीय pashupati kumar paras जी उसके बाप लगेंगे, चाचा हैं, रामविलास पासवान जी के सगे भाई हैं। pashupati kumar paras जी ने उंगली पकड़ के उस व्यक्ति को 2014 में लोकसभा भेजा था। लोकसभा का जो वह मुंह देखा, pashupati kumar paras जी के कृपा और आशीर्वाद से जब दो महीना जमुई में pashupati kumar paras जी ने कैंप किया तो उसको सांसद बना बनाकर लोकसभा भेजा। छोटा मुंह बड़ी बात नहीं करना चाहिए।
लेकिन ठीक है, ये बात आप कह रहे हैं चाचा pashupati kumar paras की वजह से बने। इससे पहले भी आ, pashupati paras जी जो पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, उनका बयान सामने आया था। उन्होंने कहा था कि रामविलास पासवान जी जो कार्य किया कर किया करते थे या फिर जो काम करते रहे हैं तो उनके पीछे उनका भी योगदान था। कल अरुण भारती जी से पर्सनली बातचीत हो रही थी, खास बातचीत इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि ऐसा कोई योगदान जो है वो उनका नहीं रहा है।
कौन है, कौन है अरुण भारती भाई?
रामविलास पासवान जी जमुई सांसद है।
अरे कौन छुट भैया नेता का बात कर रहे हैं? सांसद हो जाने से नेता होता है।
कितना बलात्कारी, आवारा, लुच्चा, लफंगा, क्रिमिनल, अपराधी बहुत लोग जीत के जाता है, जनता जिता देती है तो नेता हो जाता है क्या? pashupati kumar paras जी 1977 में पहली बार एमएलए बने। 50 साल का उनका राजनीतिक जीवन है, 50 साल का संसदीय जीवन है, 7 बार विधायक हुए, एमएलसी हुए, 4 बार बिहार सरकार में मंत्री हुए, nitish kumar जी के मंत्रिमंडल में 2 बार मंत्री हुए, लालू यादव जी के आदरणीय लालू प्रसाद जी के मंत्रिमंडल में 2 बार मंत्री बने, हाजीपुर से सांसद बने, केंद्र में भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री बने। और जो आज जन्म के खड़ा हुआ है, अरे वह व्यक्ति अपने साला के कृपा पर न लोकसभा पहुंचा है। वह व्यापारी न है भाई जिसकी बात कर रहे हैं, व्यवसायी न है, उन नेता कब से हो गया? उसकी ये, उसकी इतनी पॉलिटिकल हैसियत नहीं हुई है कि pashupati kumar paras पे वो कोई बयान दे। इतनी अभी इतनी राजनीति, अरुण भारती को हम जानते हैं, है ना, हमसे मत बोलवाइए। ये जो नोचनी खुजली हो गया है ना इन लोग को, pashupati kumar paras जी की जो ताकत 2 दिनों से दिख रही है पूरे बिहार में, जो 2 दिनों से यहाँ बैठक हुई है, जो 11 बजे से लेकर 8 बजे तक पूरे बिहार के लोग, बिहार के नेता, कार्यकर्ता, रामविलास पासवान के अनुयायी, प्रशंसक, चाहने वाले, दलित सेना के नेता जो इतनी बड़ी संख्या में 2 दिन तक यहाँ बैठक किए हैं, तो नोचनी खुजली जो हो गया है उसके नेता को, सब नोचनी खुजली 2025 में जो है ना, सब नोचनी खुजली का इलाज हम लोग कर देंगे।
अच्छा, एक और सवाल है। अभी आप, आपसे बातचीत करने से पहले दिलीप जायसवाल जी, जो कि बिहार बीजेपी के अध्यक्ष हैं, उनसे बातचीत कर रहे थे। उनसे हमने जब सवाल किया कि chirag paswan ने ये बयान दिया है, आप बीजेपी के अध्यक्ष भी हैं बिहार के, तो ऐसे में उनका ये बयान देना, क्योंकि चाचा pashupati kumar paras की पार्टी भी जो है वो एनडीए का हिस्सा है, तो उन्होंने साफ तौर से कहा उनका आपसी मामला है और कुछ भी इस पर बोलना केंद्रीय नेतृत्व ही तय।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से आदरणीय दिलीप जायसवाल जी के बयान का हम स्वागत करते हैं। आदरणीय दिलीप जायसवाल जी मैच्योर्ड पॉलिटिशियन है और भारतीय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, उसके प्रदेश अध्यक्ष हैं, तो उनका बयान निश्चित रूप से उन्होंने पूरी जिम्मेवारी के साथ बयान दिया है, है ना। इसी को कहते हैं जिम्मेवार पद पर बैठा हुआ व्यक्ति को पूरे जिम्मेवारी से बोलना चाहिए। वही जिस व्यक्ति का बात कर रहे हैं, वो जो पांच सांसद के हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट की बात करता है, अरे आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के कृपा पर न और नीतीश जी के कृपा पर न पांच सांसद जीता है। दो हज़ार बीस में लड़े थे ना चुनाव जी, एक सौ पैंतीस सीट पर दिए थे ना तुम उम्मीदवार, कै गो जीता था? एगो राजकुमार सिंह, वो भी बोला चिराग जीत के आए राजकुमार सिंह जी मटिहानी से, बोले कौन है chirag paswan, हम नहीं पहचानते हैं, और जदयू में चले गए। हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट की बात करता है, चुनौती है, दम है तो अकेले लड़के देख ले। दक्षा जी अकेले लड़ा था ना बिहार में। दो हज़ार बीस के चुनाव के बाद दो उपचुनाव हुए थे, याद होगा आपको, कुशेश्वर स्थान में और तारापुर में जमानत जब्त हो गई थी। अपने आप को पासवान का बड़ा नेता मानता है, अपने आप को बड़ा सुरमा भोपाली समझता है, तो बहुत बड़ा सुरमा भोपाली था तो उपचुनाव भी तो लड़ा। उसके बाद कई एमएलसी का चुनाव लड़ा बिहार में, उसने अपनी पार्टी का उम्मीदवार दिया एनडीए के विरोध में, जमानत जब्त हो गई, तीस वोट चालीस वोट। बड़का सुरमा भोपाली हो, तीस मार खान हो, हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक की बात करते हो तो दम है तो चुनौती देता है राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का प्रवक्ता। यदि तुम्हारी पॉलिटिकल हैसियत है तो अकेला अकेली आ जाओ, दो हज़ार पच्चीस में तुम भी अकेले लड़ो, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी भी अकेले लड़ेगी, लड़ के आमने सामने का फैसला कर लो। अरे नरेंद्र मोदी जी के कृपा पर nitish kumar जी के गोर में लटक कर माफी मांग कर कि हमसे गलती हो गई नीतीश बाबू चचा जी, कि हम जो बोले थे आपको जेल भेजेंगे, हमको माफ कर दीजिए, गोर पकड़ते हैं, गोर पकड़ के गैर कानूनी रूप से हमारा कार्यालय ले लिया, कानून के गला घोट कर। हमारे नेता कहते हैं व्यक्ति बलवान नहीं होता, समय बलवान होता है। समय का इंतजार कीजिए, कौन कितने पानी में है उसके मासूम चेहरे पर मत जाइए, अंदर में कुछ और है, बाहर में कुछ और है। बहुत बड़ा पॉलिटिकल फरेबी और धूर्त है वो व्यक्ति। एक, एक चेहरे पे कई चेहरे लगा लेते हैं लोग, है ना। तो न, क्या मिली है ऐसे लोगों से जिनकी फितरत छुपी रहे, नकली चेहरा सामने आए, असली सीरत छुपी रहे। तो ऐसे लोगों के बारे में क्या बोलना, ये सब पॉलिटिकल आइटम बॉय है। इन नचनिया भजनिया कीर्तनिया की पार्टी है, नाच गाना करे, स्टेज शो करे, राजनीति की भाषा हमको नहीं समझ समझाए। और हमारे नेता आदरणीय pashupati kumar paras जी ने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया महान समाजवादी नेता, जननायक कर्पूरी ठाकुर, लोकनायक जयप्रकाश नारायण, राज नारायण, इन लोग के नेतृत्व में पशुपति कुमार पारस जी ने राजनीति शुरुआत की थी, है ना। नारा लगाया था, संघर्ष का, संघर्ष का नाम है पशुपति कुमार पारस, त्याग का नाम है पशुपति कुमार पारस, बलिदान का नाम है पशुपति कुमार पारस, तपस्या का नाम है पशुपति कुमार पारस। और पारस बाबू ने सही कहा कि रामविलास पासवान को सजाने में, संवारने में, पार्टी को बनाने में, पार्टी को बढ़ाने में जितना रामविलास पासवान मेरे बड़े भाई का योगदान था, जितना हमारे राम का योगदान था, उतना इस लक्ष्मण का भी योगदान था। pashupati paras ने नारा लगाया था जेपी के साथ, कर्पूरी के साथ, लोहिया के साथ, दम कितना है दमन में तेरे, देख लिया है देखेंगे, कितनी लंबी जेल तुम्हारी, देख लिया है देखेंगे, संसो पाने बांधी गांठ, पिछड़ा पावे में सौ में साठ, जो सरकार निकम्मी है वो सरकार बदलनी है, निकम्मी सरकार को गद्दी से उतार दो। तो जेपी के जमाने से इंदिरा गांधी ने आपातकाल लगाया था इमरजेंसी में, उस राजनीति के वाहक है पशुपति कुमार पारस जी।
ठीक है सर, आ, अब ये बताइए कि अब आ, आगे की रणनीति, ठीक है, आप लोग 28 तारीख की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन 28 तारीख को लेकर के कई लोग ये भी कह रहे हैं कि अब आमने सामने की लड़ाई जो है वो होगी।
हमारा गठबंधन, हमारा जो गठबंधन है, कोई एनडीए यूपीए, हम किसी की बात नहीं करते, हम अपनी पार्टी की बात करते, अपनी पार्टी को मजबूत करने की बात करते, अपने संगठन को गांव-गांव ले जाने की बात करते। और हमारा जो गठबंधन है कल तय हो गया है दो दिनों की बैठक में, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का गठबंधन बिहार की चौदह करोड़ जनता मालिक के साथ होगा और जनता मालिक के मैदान में जाएंगे। दो हज़ार पच्चीस का जो विधानसभा चुनाव है पूरी मजबूती से राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी लड़ेगी और बिहार में बिना राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के दो हज़ार पच्चीस में किसी की सरकार नहीं बनेगी।
तो देख सकते हैं साफ तौर पर राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के फायर ब्रांड नेता श्रवण अग्रवाल जी से बातचीत कर रहे थे और ऐसे में जो बयान एक chirag paswan ने सुबह सुबह दिया, जिसमें उन्होंने चाचा पशुपति कुमार पारस की पार्टी को एनडीए का हिस्सा नहीं बताया, उसको लेकर के क्या कुछ कहते नजर आए, साफ तौर से आपने सुना है। कैमरा पर्सन अनिल के साथ मैं दक्षा प्रिया, darsh news, पटना।